वक्त बदल गए, हालात बदल गए, लेकिन पुरानी बातें फैंस के दिलों दिमाग में आज भी ताज़ा हैं। लेकिन कुछ लोग उन्हें भी बदलना चाहते हैं। भाई फैंस कभी नहीं बदल सकते, चाहे दूसरे लोग वक्त और हालात की वजह से बदल जाए। ऐसा ही कुछ Paras chhabra के साथ हो रहा है भाई। वो वक्त और हालात के साथ बदलने की कोशिश ज़रूर कर रहे हैं, लेकिन पुरानी बातों को कुछ इस तरह से तोड़ मरोड़ के पेश कर रहे हैं कि कुछ लोग उनके बहकावे में भी आ रहे हैं। लेकिन उन बातों को क्लियर करना तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, कुछ लोगों के इंटेंशन बताना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। भाई इस बार क्या खिचड़ी पकाने की तैयारी चल रही है Paras chhabra की, पूरी बात बताएंगे आपको अपने इस वीडियो में, तो प्लीज़ वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए। लेकिन उससे पहले आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कीजिए। Shehnaaz Gill को बिग बॉस 13 में यूं तो काफ़ी कुछ सुनना पड़ा है, ऐसा कोई नहीं है जो जो शहनाज को अप्रिशिएट करता हो सिवाय सिद्धार्थ शुक्ला के। बाकी सब ने लेग पुलिंग की है Shehnaaz की, सब ने उनकी बॉडी शेमिंग की है, सबने उनका मजाक उड़ाया। लेकिन इस लिस्ट में सबसे ऊपर हम अगर किसी का नाम लेना चाहेंगे तो वो है Paras chhabra और माहिरा शर्मा, जिन्होंने Shehnaaz को बहुत रुलाया यार, बहुत रुलाया बिग बॉस 13 में। हमें सब कुछ याद है, क्या कुछ नहीं कहा इन्होंने। बॉडी शेमिंग की, उनकी बोलने के अंदाज को लेके मजाक उड़ाया, Shehnaaz के कपड़ों को लेकर मजाक उड़ाया और इधर उधर करती है, इधर उधर इधर उधर, यही बोलता था ना Paras chhabra. लेकिन Shehnaaz जहां थी वहीं रही हमेशा से और आज भी वो वहीं है। Paras chhabra चाहे कुछ भी कहते रहे, इधर उधर कौन हुआ ये तो हम सभी ने देख लिया। लेकिन यहाँ पर Paras chhabra के अब बातें और हालात दोनों ही बदल चुके हैं। उनके तो अंदाज बिग बॉस 13 में कुछ और ही थे, Shehnaaz के खिलाफ ही हमेशा प्लानिंग प्लॉटिंग उनकी उनको करनी होती थी। लेकिन अब क्या चल रहा है, अब उनका पॉडकास्ट स्टार्ट हो चुका है जिसमें वो हर एपिसोड में सिद्धार्थ और Shehnaaz की बातें करते हैं, खासकर Shehnaaz की बातें करते हैं, उनकी तारीफों के पुल भी बांधते हैं। और यहाँ तक उन्होंने कहा है अपने पॉडकास्ट में कि Shehnaaz और मेरी बॉन्डिंग बहुत अच्छी लगती थी, हम हम दोनों पंजाबी जब मिलते थे तो साथ में बहुत मस्तियां करते थे और हम आगे भी हमारी दोस्ती बहुत अच्छी दिखती। वो तो एंड मोमेंट पर या एंड में आके आके हम दोनों अलग हो गए और हमारी जोड़ियां अलग-अलग तरीके से बन गई। भाई ये कहना है Paras chhabra का। तो भाई पारस, आपको हम ये बता दें कि Shehnaaz सिर्फ और सिर्फ कुछ चंद दिन ही आपके साथ थी, जब एक प्रेशर आ रहा था कि जोड़ी बनानी है या जोड़ियों में ही आगे बढ़ सकते हैं, तब Shehnaaz के माइंड में था कि यार जोड़ी बनानी है, क्योंकि उन्हें गेम में आगे बढ़ना था। कुछ चंद दिन वो पारस के साथ थी, या उसमें भी यार पारस के साथ तो मुझे वो कभी दिखी नहीं, हमेशा सिद्धार्थ के साथ ही दिखी। और उन चंद दिनों के बाद Shehnaaz ने जब पारस की असलियत देख ली कि वो किस तरह का इंसान है, Shehnaaz को वाइब आ जाती है, अच्छे बुरे की बहुत समझ है Shehnaaz में। जब उसने देख लिया कि यार पारस बहुत ही ज़्यादा कनिंग टाइप का है या वो बिल्कुल भी सही तरीके से दोस्ती को या रिश्तों को नहीं निभा सकता है तो शहनाज वहाँ से हट गई थी और शहनाज सिद्धार्थ के साथ ही रही, हमेशा उनके साथ दिखी और बिग बॉस ख़त्म होने तक भी शहनाज ने सिर्फ और सिर्फ सिद्धार्थ की जीत चाही, ना कि खुद की और ना ही किसी और की। तो भाई फैंस को तो सारी बातें पता है, लेकिन वक्त और हालात जिस तरह से बदले हैं, यहाँ पर सुर बदल चुके हैं खुद Paras chhabra के, जो बहुत बुराइयां करते थे आज वो तारीफों के पुल बांधने लगे हैं। मुझे तो ऐसा लगता है कि वो अपने पॉडकास्ट पे शहनाज को बुलाना चाहते हैं, सिर्फ इसलिए वो शहनाज की इतनी ज़्यादा बातें करते हैं। बस वही है कि भाई व्यूज़ का चक्कर है, व्यूज़ के लिए सिर्फ शहनाज और सिडनाज की बातें उन्हें याद आ जाती हैं, सिद्धार्थ की बातें याद आ जाती हैं, बाकी बिग बॉस में तो उन्होंने जो किया है भाई किसी से भी छुपा नहीं है। वेल गाइस, आपका इन सब बातों पर क्या है कहना, कमेंट में आके ज़रूर बताइए। वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए और चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए। Thank you guys.